नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप आप सब मजे में ही होंगे। दोस्तों आज की ये वाली वीडियो काफी ज्यादा धमाकेदार होने वाली है, बिकॉज आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक ऐसा स्टॉक बताने वाला हूं जो कि फंडामेंटली काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है एंड इस स्टॉक ने यहाँ पे टेन इस टू वन के रेशियो से धमाकेदार stock split अनाउंस किया है। अब टेन इस टू वन के रेशियो का मतलब मैं फटाफट आप लोगों को समझा देता हूँ। टेन इस टू वन के रेशियो का मतलब ये है, अगर आप इस कंपनी का एक स्टॉक परचेस करेंगे तो यहाँ पे एक डेट के बाद आपका एक स्टॉक दस स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। मतलब एक स्टॉक के बदले में यहाँ पे आपको दस स्टॉक्स मिलेंगे एक्स डेट के बाद। तो इस वीडियो के अंदर आप लोगों को इस स्टॉक की मैं पूरी डिटेल्स दूंगा, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना, इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप मत करना, बिकॉज अगर आप इस वीडियो को कहीं पे भी स्किप कर दोगे तो आप काफी ज्यादा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिस कर सकते हो, जो कि पर्सनली मैं नहीं चाहता यहाँ पे आप कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस करो, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पे भी स्किप मत करना। चलिए दोस्तों, अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं कौन सा है फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक जिसने यहाँ पे धमाकेदार टेन इस टू वन के रेशियो से stock split अनाउंस किया है। दोस्तों इस स्टॉक का नाम बता देने से पहले मैं आप लोगों को इसके कुछ और डिटेल्स के बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं स्टॉक के पास्ट रिटर्न्स की। तो वन डे के अंदर ये स्टॉक अपने हायर सर्किट पे था, 4.98% अप था एंड इसका जो हायर सर्किट है वो 5% का था। बात करें अगर पास्ट ईयर की तो पास्ट वन ईयर के अंदर ये स्टॉक पूरे 377% अप था, जो कि काफी अच्छे रिटर्न्स है। ऑलमोस्ट इस स्टॉक ने एक साल के अंदर इन्वेस्टर्स का पैसा चार गुना कर दिया है, जो कि काफी बेहतरीन रिटर्न्स है। अब बात करें इस स्टॉक के करंट प्राइस की तो जो करंट प्राइस चल रहा है स्टॉक का वो 190.80 रुपीस पे चल रहा है। एंड अगर बात करें अब इस स्टॉक की परफॉर्मेंस की तो जो 52 वीक लो है वो यहाँ पे 25.7 रुपीस का है एंड जो 52 वीक हाई है वो यहाँ पे 218.50 रुपीस का है। तो स्टॉक का करंट प्राइस अभी अपने 52 वीक हाई की तरफ है, जो कि हमें ये दर्शाता है कि स्टॉक कंटिन्यूसली ऊपर जाता जा रहा है एंड अपने 52 वीक हाई को तोड़ने की कोशिश कर रहा है। अब बात करते हैं इस कंपनी के फंडामेंटल्स की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस कंपनी के मार्केट कैपिटलाइजेशन की। तो जो मार्केट कैप है इस कंपनी का वो 286 करोड़ का है, जो कि इसे एक स्मॉल कैप कंपनी बनाता है। एंड अगर हम बात करें यहाँ पे पीई रेशियो की तो जो इसका पीई रेशियो है वो यहाँ पे 494.50 का है। पीई रेशियो हमेशा 30 के नीचे अच्छा माना जाता है, तो इस केस में सारे फंडामेंटल्स अच्छे हैं, बस पीई रेशियो यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। बात करें पीबी रेशियो की तो 12.37 का, इंडस्ट्री पी यहाँ पे हमें दिया नहीं हुआ है। डेट टू इक्विटी रेशियो की बात करें तो 0.85 का है। डेट टू इक्विटी रेशियो 1 के नीचे अच्छा माना जाता है एंड 0 के जितने पास हो उतना अच्छा माना जाता है। डेट टू इक्विटी रेशियो यहाँ पे एवरेज है। आरओई की बात करें रिटर्न ऑन इक्विटी की तो 2.53% का है। ये थोड़ा कम है क्योंकि एवरेजली 12 से लेकर 15% तक तो हमें नॉर्मल कंपनीज में भी देखने को मिल जाता है। ईपीएस की बात करें तो 0.32 का है। dividend यील्ड यहाँ पे 0.10% का है। बुक वैल्यू स्टॉक की 12.79 रुपीस की एंड जो फेस वैल्यू है वो यहाँ पे 10 रुपीस की है। अब नजर मार लेते हैं स्टॉक के फाइनेंशियल्स की तरफ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे रेवेन्यू की। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बात करेंगे 2018 से लेकर 2022 तक की। तो 2018 में जो रेवेन्यू था वो यहाँ पे 61 लैक्स का था।
में 50 करोड़ पे पहुंचा, 2020 के अंदर 61 करोड़, 2021 के अंदर 59 करोड़ एंड 2022 के अंदर 77 करोड़। तो आप देखें तो हर साल रेवेन्यू यहाँ पे बढ़ता जा रहा है एंड ऑलमोस्ट हर साल ही बढ़ा है, बस 2021 में थोड़ा सा कम हुआ था बिकॉज तब कोविड आ गया था एंड उस वजह से सारी कंपनीज का रेवेन्यू यहाँ पे इफेक्ट हुआ था। ऑल ओवर रेवेन्यू कंपनी का काफ़ी अच्छे से बढ़ रहा है। बात करें प्रॉफिट की तो 2018 में जो प्रॉफिट था वो 0.01 करोड़ का था, यानी कि 1 लाख का प्रॉफिट था। 2019 के अंदर 0.53 करोड़ यानी 53 लैक्स, 2020 के अंदर ये 59 लैक्स का हो गया था, 2021 के अंदर 96 लैक्स एंड 2022 के अंदर 47 लैक्स। तो जो प्रॉफिट है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएटिव है यहाँ पे। हालांकि यहाँ पे रेवेन्यू कंपनी ने ज़्यादा किया है 2022 में अपने सारे ईयर्स के मुकाबले, बट जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे कम किया है काफ़ी ज़्यादा 2022 में। तो जो अदर एक्सपेंसेस थे कंपनी उसकी तरफ ज़्यादा फोकस कर रही है एंड प्रॉफिट थोड़ा सा यहाँ पे कम होता जा रहा है। बात करें अब इस कंपनी की नेटवर्थ की तो यहाँ पे 2018 के अंदर नेटवर्थ 3 करोड़ की थी, 2019 में 15 करोड़, 2020 एंड 21 में 16 करोड़ सेम थी एंड 2022 में करंटली 21 करोड़ के ऊपर में आ चुकी है। तो नेटवर्थ देखें तो यहाँ पे घटी नहीं है किसी भी साल, हर साल बढ़ते जा रही है या तो इक्वल है। तो नेटवर्थ काफ़ी अच्छे से बढ़ रही है यहाँ पे। एंड ऑल ओवर फाइनेंशियल्स चाहे बात हो रेवेन्यू प्रॉफिट नेटवर्थ की, तो सारे ही फाइनेंशियल्स यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिल रहे हैं। अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की एंड सबसे पहले हम बात करेंगे जून 2021 के शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की एंड देन उसे कंपेयर करेंगे हम जून 2022 से। तो जून 2021 में रिटेल इन्वेस्टर्स के पास 66.43% की होल्डिंग्स थी, प्रमोटर्स के पास 33.57%, अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस के पास 0%, फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास 0% एंड म्यूचुअल फंड हाउसेस के पास 0%। अब इसे कंपेयर करेंगे जून 2022 से, तो जो प्रमोटर्स की होल्ड रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग थी वो यहाँ पे 68.93% पे आ चुकी है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 2% बढ़ चुकी है रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग, दो ढाई परसेंट। एंड बात करें अगर प्रमोटर्स की तो प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे अप्रॉक्सीमेटली 3% कम हो चुकी है एंड करंटली 30.49% पे आ चुकी है। अब भाई यहाँ पे हम बात करते हैं फॉरेन इंस्टीट्यूशंस की, तो फॉरेन इंस्टीट्यूशंस के पास में यहाँ पे कोई भी होल्डिंग नहीं थी एंड रिसेंटली उन्होंने यहाँ पे 0.58% कंपनी का परचेज किया एंड 0.58% का यहाँ पे स्टेक परचेज किया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है बिकॉज फॉरेन इंस्टीट्यूशंस जब भी यहाँ पे एक्टिवली हमें देखने को मिलता है इन्वेस्टिंग करते हुए तो एक काफ़ी अच्छी बात हो जाती है शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की तरफ। Other domestic institutions and mutual fund houses अभी भी जीरो पे हैं। अब बात करें इस कंपनी के नाम की तो इस स्टॉक का नाम है यहाँ पे Veriman global enterprises limited. Company Bombay stock exchange पे लिस्टेड है एंड जो कोड है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का वो है यहाँ पे 540570। एंड अब बात कर लेते हैं इसके ऑफिशियल लेटर की, तो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर कंपनी का ऑफिशियल लेटर देख सकते हैं जो कि कंपनी ने नॉर्मल लोगों के लिए यहाँ पे इशू किया है, जहाँ पे सब लोग इसे पढ़ सकते हैं जाके। तो इसके अंदर आप क्लियरली देख सकते हैं कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस किया टेन इस टू वन के रेशियो से। टेन इस टू वन के रेशियो का मतलब ये हो गया अगर आप इस कंपनी का एक स्टॉक परचेज करेंगे तो 10 स्टॉक्स यहाँ पे आपको एज अ bonus मिलेंगे, एक स्टॉक के बदले में यहाँ पे 10 स्टॉक्स हो जाएंगे आपके।
एक्स डेट रहने वाली है stock split की इलेवंथ ऑफ अगस्त की एंड जो रिकॉर्ड डेट रहने वाली है यहाँ पे ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की रहने वाली है। तो अगर आपको stock split के पर्पज से स्टॉक को परचेज करना है तो टेंथ ऑफ अगस्त से पहले पहले या फिर टेंथ ऑफ अगस्त को परचेज कर लेना, उससे लेट मत करना, नहीं तो आपको बोनस का बेनिफिट यहाँ पे नहीं मिलेगा। बाकी आज की वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर देना, because Fino media के अंदर स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट आप लोगों को देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो में, टिल then bye.